ओम विश्वकर्मणे नमः। जय माता दी साथियों, मैं नरेंद्र विश्वकर्मा आप सभी का आपके अपने इस चैनल नरेंद्र विश्वकर्मा में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको भगवान विश्वकर्मा जी के प्रथम पुत्र मनु के वंशज लोहार का रंग कौन सा है, इनके लिए कौन सा रंग है शुभ होता है और यह इनके लिए कौन, इनका यह किस रंग के प्रतीक है। और भगवान विश्वकर्मा जी की जो ध्वजा पताका है इसमें पांच रंग अंकित है, लाल, नीला, हरा, पीला। इनमें से इनके प्रथम पुत्र के वंशजों का रंग कौन सा है और यह भगवान विश्वकर्मा जी की ध्वजा पताका में किस स्थान पर कहां पर अंकित किया गया है। तो यदि आप आपके अपने इस चैनल नरेंद्र विश्वकर्मा में प्रथम बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपके अपने इस चैनल नरेंद्र विश्वकर्मा में हर माह की अंतिम तारीख को सुबह आठ बजे भगवान विश्वकर्मा, विश्वकर्मा समाज व इतिहास से संबंधित एक नया वीडियो अपलोड होता है। तो मैं आपको बता दूं कि भगवान विश्वकर्मा जी की जो ध्वजा पताका है इसमें पांच रंग होते हैं, लाल, नीला, हरा, पीला, सफेद। तो इसमें से जो भगवान विश्वकर्मा जी की ध्वजा पताका है, आज इसकी प्रथम रंग जो सबसे ऊपर होता है, जो उनके प्रथम पुत्र के वंशजों का प्रतीक है। भगवान विश्वकर्मा जी का प्रथम पुत्र मनु थे, उनके वंशज हैं जो विश्वकर्मा है। विश्वकर्मा अर्थात लोहार है। विश्वकर्मा तो उनके पांचों पुत्र पुत्र हैं, चाहे वह पांच पुत्र के वंशज विश्वकर्मा है, लेकिन उसके जो प्रथम पुत्र के वंशज लोहार है उनका रंग कौन सा है? श्वेत रंग है। वह भगवान विश्वकर्मा जी की ध्वजा पताका में सबसे ऊपर विद्यमान है। सबसे ऊपर होता है सफेद, और सफेद भगवान विश्वकर्मा जी के प्रथम पुत्र लोहार के वंशजों का प्रतीक है। तो यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो आपके अपने इस चैनल नरेंद्र विश्वकर्मा को सब्सक्राइब करें, दूसरों तक शेयर करें और उन्हें जानकारी दें कि अपनी समाज, अपने इतिहास की जानकारी चाहते हैं। यदि भगवान विश्वकर्मा से जी से जुड़ी जानकारी आप चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस चैनल में सुबह आठ बजे एक नया वीडियो अपलोड होता है हर माह की अंतिम तारीख को। तो भगवान विश्वकर्मा जी की प्रथम पुत्र मनु के वंशज लोहार हैं जो, इनका जो रंग है ये श्वेत रंग है। यह ध्वजा पताका में जो श्वेत रंग है इनके वंशजों का प्रतीक है।
तो लोहार का रंग कौन सा है? श्वेत। और जो कहाँ है भगवान विश्वकर्मा जी की ध्वजा पताका में अंकित? सबसे ऊपर। जय भगवान विश्वकर्मा, जय विश्वकर्मा समाज। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में जय भगवान विश्वकर्मा जरूर लिखें। और साथ ही यदि आप जय भगवान विश्वकर्मा लिखना के साथ साथ ओम विश्वकर्मणे नमः भी लिख सकते हैं तो जरूर लिखें। जय माता दी।